मैं Acharya Shyammohan Tripathi आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को अपने चैनल के माध्यम से बताने जा रहा हूँ, जिनका जन्म गुरुवार यानी बृहस्पतिवार को हुआ है, वह बहुत भाग्यशाली व्यक्ति होते हैं। दोस्तों, गुरुवार जन्म होने से क्या-क्या लाभ होता है, नौकरी व्यवसाय में किस तरह लाभ उठा पाते हैं, कारोबार आपका कैसा चलता है, जिन लोगों का जन्म गुरुवार को हुआ है उनका करियर कैसा रहेगा, ये सब जानने के लिए हमारे इस पूरी वीडियो को देखेंगे, अंत तक देखेंगे तो गुरुवार के जन्मे व्यक्ति समझ पाएंगे कि हमारे जीवन में क्या-क्या तरक्की होने वाला है, हमारे करियर में क्या सुधार होगा, हमारे भाग्य कैसे बनेंगे, ये सब आप अपने करियर के बारे में जान पाएंगे। तो दोस्तों, आइए बताते हैं, जिनका जन्म गुरुवार को हुआ है वे विद्वान होते हैं, विद्वता में पारंगत होते हैं, धनवान भी होते हैं और गुणवान भी होते हैं। इनके अंदर विद्वता विद्यमान रहती है, सरस्वती माता की साक्षात कृपा रहती है, गुरु भगवान बृहस्पति की इनके ऊपर कृपा रहती है। जिनका जन्म गुरुवार को हुआ है वो अपने मन मुताबिक कार्य करने वाले और इतरों के प्रशंसक होते हैं। शासन द्वारा इन्हें सम्मान भी प्राप्त होता है और सर्वजन प्रिय होते हैं। लोगों में इनका सम्मान होता है।
और ये विद्वान तो होते ही हैं, क्योंकि गुरु महाराज, बृहस्पति महाराज साक्षात इनका साथ देते हैं, जिनका जन्म गुरुवार को हुआ है। लेकिन गुरुवार के जन्मे व्यक्ति थोड़ी सी शारीरिक पीड़ा भी रहती है, हल्का फुल्का कष्ट इन्हें मिला करता है। लेकिन दोस्तों, चिंता करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि गुरुदेव महाराज आपके साथ हैं। आपके हर संकट बृहस्पति भगवान दूर करेंगे। आपके नौकरी व्यवसाय में उन्नति भी होगी, आपके मार्ग अच्छे चलेंगे, आपको जीवन साथी अच्छा मिलेगा और आपके घर परिवार में आपका सम्मान होगा, सर्वजन प्रिय आप होंगे, लोगों में आपका सम्मान और बढ़ेगा। गुरु बृहस्पति आपके साथ हैं, आपके नौकरी व्यवसाय में उन्नति कराएंगे, आपका कारोबार अच्छा चलेगा, व्यापार करते हैं तो वृद्धि होगी, भूमि भवन वाहन का भी अभिनय सुख प्राप्त इन्हें होता है, क्योंकि जिसका जन्म गुरुवार को हुआ है वह बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। इतना भाग्यशाली होते हैं कि राजा राजा जैसा महसूस करते हैं। कुछ इनका ऐसा समय भी आता है जिससे लोगों में सम्मान होता है और धन लक्ष्मी की कृपा होती है, कुबेर की कृपा होती है, धन वैभव खूब होता है और ये मर्यादित रहते हैं।